Hello and welcome to Young Minds Career Institute. Hope all you guys are doing well. So last class में हमने डिस्कस कर लिया था फाइलम निमेटोडा के बारे में और आज हम बात करने वाले हैं phylum kinorhyncha के बारे में। तो जनरली जो phylum kinorhyncha है ये एक माइनर फाइलम है सुपर फाइलम Aschelminthes का। तो यहाँ पर हम इसको आज डील करने वाले हैं, इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डील करेंगे और साथ के साथ इसके Classification के बारे में भी डील करेंगे। क्योंकि ये जो फाइलम है ज़्यादा बड़ा है नहीं, बहुत छोटा सा फाइलम है, तो इसमें हमें ज़्यादा डिटेल नहीं करना है और ज़्यादा ऐसा क्वेश्चन भी इससे नहीं बनते हैं, बट फिर भी आपको नॉलेज होना चाहिए, तो इसलिए मैं इसके लिए आपको इसका पूरा ओवरव्यू, पूरा कंप्लीट ओवरव्यू देने वाला हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों का शेयर कर लीजिए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, डायरेक्टली टॉपिक पे आते हैं। तो जनरली अगर मैं phylum kinorhyncha की बात करूँ, ठीक है, तो जो phylum kinorhyncha है इसको यूसिंजर ने बताया, स्टोरर और यूसिंजर दो साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताया कि जो phylum kinorhyncha है उनको सुपर फाइलम Aschelminthes में प्लेस करना चाहिए। ये किसने बताया? स्टोरर, ये बताया स्टोरर एंड यूसिंजर ने, ठीक है। तो स्टोरर एंड यूसिंजर के अकॉर्डिंग जो ये जो phylum kinorhyncha है वो किसका पार्ट है? सुपर फाइलम Aschelminthes का पार्ट है। अब ये जो kinorhyncha है वो दो वर्ड से मिलके बन, बना हुआ है, यानी जो ये kinorhyncha है इसको ड्राइव किया गया है दो वर्ड से, काइनोज और रेंकस में, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे काइनो वर्ड का मतलब क्या होता है? मूव करना किसी चीज़ का मतलब, इसका मतलब क्या होता है? मूव। और रेंका का मतलब होता है बीक, बीक, या फिर हम इसको बोल सकते हैं माउथ। क्या हो सकता है? माउथ, ठीक है। तो यानी एक ऐसा फाइलम या एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसका जो बीक या जिसका माउथ है वो मूवेबल है, यानी वो आगे पीछे मूव कर सकता है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम किस में प्लेस करते हैं? phylum kinorhyncha के अंदर प्लेस करते हैं। तो यहाँ पर ये जो आप देख रहे हो ये इसका क्या है? बीक है। ये इसका क्या है? बीक है। अब ये बीक क्या कर सकता है? ये आगे पीछे की तरफ मोशन कर सकता है। जैसे आपने कछुआ देखा होगा, कछुआ के अंदर वो क्या करता है, अपने शेल के अंदर अपने सर को घुसा लेता है, फिर सर से मतलब कि सेल से बाहर अपने सर को सर को निकाल सकता है। जैसे उसको लगता है कि यार बाहर की जो सिचुएशन है वो थोड़ी सी हॉस्टाइल है, तो अपने आप को क्या करता है, प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप अपने आप को पूरी बॉडी को शेल के अंदर कवर कर लेता है। तो सेम एज यहाँ पर अगर हम बात करते हैं kinorhyncha के अंदर, तो जितने भी ऑर्गेनिज्म है ये ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, अपने हेड को ये अंदर की तरफ शिफ्ट कर सकते हैं, इस बॉडी के अंदर इसको लेके आ सकते हैं। तो क्योंकि यहाँ पे ये जो हेड वाला पोर्शन है, जो माउथ वाला पोर्शन है, ये जनरली हेड बोल रहा हूँ मैं, इसको माउथ वाला जो स्पेसिफिकली बात करूँ तो माउथ वाला जो पोर्शन है, ये माउथ वाला पोर्शन क्या है, अंदर की तरफ जा सकता है। तो क्योंकि माउथ इसका क्या है, प्रोट्रूडिंग है, या फिर बोल सकते हैं कि मूवेबल है, इसलिए इस पर्टिकुलर फाइलम को हम क्या बोलते हैं, kinorhyncha बोलते हैं, ठीक है। kinorhyncha को हम एक दूसरे टर्म में भी इसको बोल सकते हैं, इकाइन, इसको हम जनरली बोल सकते हैं echinodera. तो kinorhyncha को हम echinodera भी बोल सकते हैं। इसको क्या बोल सकते हैं, echinodera.
तो इनको kinorhyncha के अलावा क्या बोल सकते हैं, echinodera भी बोल सकते हैं। तो आप डायरेक्टली इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर आते हैं। तो जनरली अगर हम बात करें इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, तो इसका जो कैरेक्टरिस्टिक होगा, let me change the slide. तो अगर यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके स्ट्रक्चर्स को समझ लेते हैं। तो ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये वाला, ये क्या है, ये एक्सटर्नली है, यानी इसको हमने बाहर से देखने में कैसा लग रहा है, तो बाहर से देखने में एक्सटर्नल एनाटमी इसका ये है और इंटरनल एनाटमी इसका ये है, ठीक है। तो वन बाय वन इसको हम थोड़ा सा इस डायग्राम को पहले डिटेल कर लेते हैं, फिर स्लाइड के अकॉर्डिंग इसको देख लेंगे, ठीक है। तो जनरली अगर हम बात करें यहाँ पर जो ये आपके kinorhyncha है उसकी जो बॉडी है, ठीक है, उसकी बॉडी को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। बॉडी के अंदर यूजुअली तीन पार्ट आपको देखने को मिल सकता है। एक रीजन होगा जिसको माउथ रीजन बोलेंगे, उसके बाद होता है नेक, और थर्ड क्या होता है, ट्रंक। तो यहाँ पर जो आपके काइनोरेंकन्स है उसको या इकाइनोडेराज में जितने भी ऑर्गेनिज्म है उनकी बॉडी को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, माउथ, नेक और क्या होगा, ट्रंक। तो ये जो अपर वाला पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये क्या हो जाएगा, इसका माउथ हो जाएगा, ठीक है। ये वाला जो रीजन है ये इसका नेक कहलाएगा, और नेक के बाद ये जो सारा का सारा जो रीजन आएगा इसको हम ट्रंक बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होगा, इसका ट्रंक कहलाएगा। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो ट्रंक के अंदर आपको ये सेगमेंट्स देख, देखने को मिल रहे हैं, ये क्या है, ये सेगमेंट्स बने हुए हैं। लेकिन यहाँ पे जो सेगमेंटेशन होता है, सेगमेंटेशन ट्रू सेगमेंटेशन नहीं है, क्योंकि ट्रू सेगमेंटेशन आपको एनालिड्स के अंदर देखने को मिल सकता है, यानी एनालिडा से ट्रू सेगमेंटेशन स्टार्ट होता है, ठीक है। तो अगर सेगमेंटेशन की बात करें तो सेगमेंटेशन यहाँ पर ट्रू सेगमेंटेशन आपको देखने को मिलता है एनालिडा के अंदर, ठीक है। तो यहाँ तो बॉडी सेगमेंटेड है, तो यहाँ पर जो सेगमेंटेड, जो सेगमेंटेशन प्रेजेंट है वो ट्रू सेगमेंटेशन नहीं है। यहाँ का जो सेगमेंटेशन है इसको हम सिंपल बोलते हैं सुपरफिशियल, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन। ये क्या है, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन है। सुपरफिशियल सेगमेंटेशन का क्या मतलब होगा कि बॉडी सिर्फ ऊपर से ही सेगमेंट है, ऊपर के ऊपर की तरफ सेगमेंटेशन बना है, बट ये अंदर से सेगमेंट नहीं बना हुआ है। अंदर से सिंपल एक पूरा एक हॉलो स्ट्रक्चर है, या बोल सकते हैं अंदर एक ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है, अंदर से सेगमेंट नहीं, यानी बॉडी के ऊपर लग रहा है कि सेगमेंट है बट अंदर से सेगमेंटेशन नहीं है। तो ये जो सेगमेंटेशन है, इस सेगमेंटेशन को हम क्या बोलते हैं, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन बोलते हैं। इस सेगमेंटेशन को क्या बोलेंगे, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन बोलेंगे। तो ये आपको याद रखना है कि इसके अंदर सुपरफिशियल सेगमेंटेशन देखने को मिलता है। माउथ के अगर हम बात करें तो माउथ का जो अपर वाला रीजन है उसमें कुछ स्पाइनी स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिलते हैं। ये जो स्पाइन जैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, इस स्पाइन जैसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं ओरल स्टाइलेट्स, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, ओरल स्टाइलेट्स। और ये जो ओरल स्टाइलेट्स है ये माउथ के पार्ट है। तो जनरली क्या होगा, सपोज करो यहाँ पे कोई फूड है, तो ये फूड में क्या करेगा ये, क्योंकि अंदर बाहर कर सकता है, तो जनरली जब भी इसको लगेगा कोई फूड है तो डायरेक्टली क्या करता है, जाके फूड को हिट करेगा। हिट करने से इसको फंसा सकता है फूड को। यहाँ पे क्या होंगे, फूड फंस जाएगा और जाने के बाद वो डायरेक्टली क्या है, इसके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर एंटर करेगा। तो ये आपको याद रखना है। तो जनरली यहाँ पर क्या है, माउथ की अगर हम बात करें तो माउथ के अंदर दो चीज़ें आती हैं, एक होगा उसका ओरल स्टाइलिस और दूसरा क्या होगा, माउथ कोन, या इसको हम ओरल कोन भी बोल सकते हैं। इसको हम क्या बोल सकते हैं, ओरल कोन। तो oral cone and oral stylet मिलकर क्या करता है, माउथ का पार्ट बनाता है, ठीक है। और माउथ के ऊपर ही यहाँ पर क्या होता है, कुछ इस तरीके से स्पाइंस लाइक स्ट्रक्चर से कवरिंग होती है। इन स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स को हम स्केलेट्स बोलते हैं। और स्केलेट्स की बेसिकली नाइन रोज प्रेजेंट होती है। स्केलेट्स की कितनी रोज प्रेजेंट होती है यहाँ पे, नाइन रोज प्रेजेंट होती है स्केलेट्स की। ये क्या करता है, माउथ को कवर करता है। अभी क्या होता है, जो नेक और अगर हम बात करें नेक और ट्रंक के बीच में, नेक और ट्रंक के बीच में 16 आपको ये प्लेसिड्स देखने को मिलते हैं। ये क्या करेगा, नेक और ट्रंक को आपस में कनेक्ट करने का काम करता है प्लेसिड। और इसके नंबर कितने होते हैं, 16 नंबर्स में होते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है थोड़ा सा। उसके बाद अगर हम इसके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम में आपको क्या देखने को मिलेगा कि जनरली जो अपर वाला पार्ट है वो माउथ हो गया। माउथ के बाद buccal cavity, oesophagus, pharynx. Pharynx कैसा होगा, मस्कुलर होता है, ठीक है। उसके बाद आपका इंटेस्टाइन आ जाता है। यहाँ पर एक चीज़ याद रखना है, जो इनका जो माउथ है, जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है हमारा फोरगट, एक होगा फोरगट और एक होता है हमारा मिडगट। एक होगा फोरगट और दूसरा क्या होगा, मिडगट। तो अगर हम यहाँ पर देखें, थोड़ा सा स्ट्रक्चर के बारे में समझे थोड़ा यहाँ पे, तो फोरगट के अंदर यहाँ पे क्या क्या आएगा, माउथ आएगा, माउथ आएगा। उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं, buccal cavity, buccal cavity, buccal cavity के बाद ईसोफेगस, ईसोफेगस, और उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं, फेरिंग्स। थोड़ा ही ऊपर नीचे हो गया, ये फेरिंग्स हो गया। तो ये जो फोरगट है, फोरगट में आपको ध्यान रखना है कि फोरगट के अंदर क्यूटिकल प्रेजेंट होता है, यानी फोरगट की जो लाइनिंग होती है उनकी लाइनिंग के ऊपर क्यूटिकल प्रेजेंट होगा। तो क्यूटिकल ये याद रखना है आपको, cuticle is present present. Midgut के अंदर क्या होगा, क्यूटिकल प्रेजेंट नहीं होता, यहाँ पे क्यूटिकल, क्यूटिकल क्या होगा, एब्सेंट होगा। तो यहाँ पे कोई भी क्यूटिकल नहीं प्रेजेंट होता। और क्यूटिकल आप जानते हैं क्यूटिकल क्या होता है। जनरली अब तक हमने जितना भी एस्केहेलमिन्थीज पढ़ा था उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि बॉडी की जो सबसे आउटर कवरिंग होती है, यानी यहाँ पर भी क्या होगा, जो बॉडी की जो सबसे आउटर कवरिंग है वो आउटर कवरिंग किसकी होती है, क्यूटिकल की बनी होती है। आउटर कवरिंग किसकी होगी, क्यूटिकल की होगी। क्यूटिकल के जस्ट नीचे क्या होता है, आपका एपिडर्मिस होता है।
वहाँ पे क्या होगा, एपिडर्मिस होगा। और एपिडर्मिस कैसा हो सकता है, सिंशियल हो सकता है या सेलुलर हो सकता है। सिंशियल का मतलब क्या होगा कि एक ही सेल के अंदर मल्टीपल न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, तो उसको क्या बोलेंगे, सिंशियल बोलेंगे, ठीक है। क्यूटिकल का काम क्या होता है, ये बॉडी को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। इनके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर आपको डाइजेस्टिव ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड्स देखने को मिलते हैं, जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं, ठीक है। और इसके अलावा एक चीज़ ध्यान रखेंगे, ये एक्सटर्नल है, इसके वेंट्रल साइड पे, जैसे सपोज करो बॉडी का जो वेंट्रल साइड होता है, वेंट्रल साइड कैसे समझ सकते हैं कि हमारे बॉडी का जो चेस्ट वाला रीजन है वो क्या है, वेंट्रल साइड है। तो सेम एज यहाँ पर जो वेंट्रल साइड होता है, वेंट्रल साइड में कुछ एडहेसिव ग्लैंड्स होते हैं जो इनको मतलब कि अटैच कर, अटैचमेंट में हेल्प करते हैं, किसी सबस्ट्रेटम से अटैच करने के लिए हेल्प करते हैं, ठीक है। यूजुअली जितने भी काइनोरेंकन्स होते हैं वो सारे के सारे बहुत ज़्यादा माइक्रोस्कोपिक होते हैं, मैराइन वाटर में प्रेजेंट होते हैं और इनका जो साइज़ होता है वो बहुत छोटा होता है, लगभग वन एम एम के अप्रॉक्सी होता है। इनका जो साइज़ है वो वन एम एम होगा और मैराइन वाटर में प्रेजेंट होते हैं, वो भी बिल्कुल डेप्थ में, बिल्कुल अंदर की तरफ, यानी जहाँ पे बोलते हैं जहाँ पे मड ज़्यादा हो, मड ज़्यादा है, मिट्टी ज़्यादा है, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो क्योंकि ये ऐसे जगहों पे प्रेजेंट होते हैं जहाँ पे मड ज़्यादा हो, ज़्यादा होता है, इसलिए इनको हम mud ड्रैगन भी बोलते हैं, ठीक है। इनको हम मड ड्रैगन भी बोल सकते हैं। मड ड्रैगन क्यों बोला जा रहा है यहाँ पे, एक तो मिट्टी में प्रेजेंट होता है, और ड्रैगन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इनके जो एग होते हैं वो जो ड्रैगन फ्लाई है उनसे सिमिलरिटी शो करते हैं, इसलिए इसको क्या बोला गया है, मड ड्रैगन बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ तक चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं। अगर कोई डाउट आ रहा है तो आप डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं। आपको जितने भी पीपीटी है उसकी टेंशन की कोई ज़रूरत नहीं है, इसका सारा का सारा मैं इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके टेलीग्राम में अपलोड कर दूंगा, आप डायरेक्टली वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक अगर चीज़ों में कोई डाउट आ रहा है, चीज़ें समझ नहीं आ रही, तो आप डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं। अगर आप बताइए कि लेक्चर को आपको लेक्चर हेल्पफुल है कि नहीं है, ये भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और यूजुअली अभी हम क्या करने वाले हैं कि एमसीक्यू पैटर्न में चीज़ें शुरू करने वाले हैं, जहाँ पे आपको डायरेक्टली डेली क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने के लिए भी मैं आपको टेलीग्राम चैनल या फिर यूट्यूब पे ही दे दूंगा, जहाँ पे मैं आपको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाऊंगा, जिससे क्या है कि आपको सारे के सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आसानी से हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, जो हमने जितनी सारी चीज़ें पढ़ी हैं उसको पीडीएफ के या पीपीटी के मामले से, मतलब कि इसे पी, ये जो पीपीटी है पीपीटी से समझ लेते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें kinorhyncha की, तो kinorhyncha को सबसे पहले डिस्क्राइब किया था डुजार्डिन ने, ये साइंटिस्ट हैं, इन्होंने सबसे पहले इसको डुजार्डिन ने इसको एक्सप्लेन किया था। और ये एक क्या है, माइनर फाइला है, ठीक है। ये क्या है, एक माइनर फाइलम है। माइनर फाइलम हम इसको क्यों बोल रहे हैं, बिकॉज इसके अंदर जो नंबर ऑफ स्पीसीज है वो बहुत कम है, लगभग 196 नोन स्पीसीज है हमारे पास, ठीक है। इसको हम मड ड्रैगन बोलते हैं। मड ड्रैगन क्यों बोल रहे हैं, बिकॉज ये क्या है, मैराइन वाटर के अंदर सबसे डेप्थ में प्रेजेंट होता है, जहाँ पे कीचड़ होता है, जहाँ पे मड ज़्यादा होता है, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। और इसके जो एग है वो ड्रैगन फ्लाई से सिमिलरिटी शो करते हैं, इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं, मड ड्रैगन बोल रहे हैं, ठीक है। ये मैराइन वाटर में प्रेजेंट होगा, फ्रेश वाटर में नहीं होता, मैराइन वाटर में होगा। माइक्रोस्कोपिक होता है और इसका साइज अप्रॉक्स वन एम एम के अप्रॉक्स ही होता है, नहीं इतने छोटे होते हैं, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे ट्रू सेगमेंटेशन देखने को नहीं मिलता, यहाँ पे कैसा होगा, सुपरफिशियल सेगमेंटेशन देखने को मिलेगा। और बॉडी को हम क्या कर सकते हैं, thirteen to fourteen overlapping segments में डिवाइड कर सकते हैं और हर एक सेगमेंट्स को क्या बोलते हैं, जोनाइट बोलते हैं। जैसे सपोज करो यहाँ पे क्या है, ये सारे के सारे ओवरलैपिंग सेगमेंट्स हैं, इन हर एक सेगमेंट को क्या बोलेंगे, जोनाइट बोलेंगे। इन सारे सेगमेंट्स को क्या बोलेंगे, जोनाइट्स बोलते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बॉडी सरफेस क्या होता है, बॉडी सरफेस के ऊपर सीलिया एब्सेंट होता है, बट उसकी जगह यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, स्पाइनी क्यूटिकल्स प्रेजेंट होंगे, यानी क्यूटिकल्स प्रेजेंट होंगे in the form of spines. और यहाँ पे स्पाइन दो टाइप के आपको देखने को मिलेगा, एक तो डॉर्सल सरफेस पे स्पाइन देखने को मिलेगा, तो जो डॉर्सल सरफेस पे जो स्पाइन होगा उसको क्या बोलेंगे, डॉर्सल स्पाइन बोलेंगे। और साइड साइड में इस तरीके से दो आपको लेटरल स्पाइन देखने को मिलेगा। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो स्पाइन्स हैं, स्पाइन्स को दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। एक तो होगा हमारे पास डॉर्सल स्पाइन और एक होता है हमारे पास दो, एक डॉर्सल स्पाइन वन होगा और लेटरल स्पाइन, लेटरल स्पाइन्स कितने होते हैं हमारे पास, ये होंगे टू, तो दो लेटरल स्पाइन्स होंगे। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट अब बात करते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर की। तो अगर यहाँ पे माउथ की बात करें तो माउथ, जो माउथ है ये अपर वाला रीजन या ओरल कोन जो है वो प्रोट्रूसिबल है। प्रोट्रूसिबल का मतलब क्या है, आगे पीछे कर सकता है या आगे पीछे जा सकता है। और उसके ऊपर किसकी कवरिंग होती है, स्क्लेरिड्स की कमी कवरिंग होती है, स्क्लेरिड्स की। और ये जो स्केलिड्स है, स्केलिड्स की जनरली कितनी नाइन रोज प्रेजेंट होती है, इसकी क्या होगी, नाइन रोज प्रेजेंट होती है, ये आपको ध्यान रखना है स्केलिड्स की, ठीक है। उसके अलावा इनके वेंट्रल सरफेस के ऊपर एडहेसिव ट्यूब प्रेजेंट होता है जो कि इसको अटैचमेंट प्रोवाइड करता है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखना है, ये जो अपर वाला जो ओरल स्टाइलेट्स है, ये जो ओरल स्टाइलेट है, ओरल स्टाइलेट क्या है, फूड गैदरिंग में तो हेल्प करता ही करता है, साथ के साथ ये लोकोमोशन में भी हेल्प करता है, ये आप याद रखेंगे कि ये लोकोमोशन में भी हेल्प करता है, ठीक है। बॉडी कैसी होती है, सूडोसिलोमेट होते हैं, बिकॉज जितने भी एस्केहेलमिन्थीस थे वो सारे के सारे कैसे होते हैं, सूडोसिलोमेट होते हैं। ये तो कुछ बेसिक कैरेक्टर्स तो आपको लिखने ही लिखने हैं, ये तो मैंने बेसिक कैरेक्टर यहाँ पे नहीं लिखे बिकॉज मैं ये मान के चल रहा हूँ कि अब आपको बेसिक कैरेक्टर पता ही होंगे। जैसे कि सबसे पहले ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब तीनों जर्म लेयर प्रेजेंट होगा। बायलेटरल सिमेट्री होते हैं, bilateral, bilaterally symmetry, bilateral, bilateral symmetry का मतलब क्या है, बॉडी को दो हाफ में डिवाइड करने के लिए सिर्फ एक ही प्लेन से उसको काटना पड़ेगा। जैसे सपोज करो ये, ये एक लाइन है, इस लाइन से अगर इसको काटेंगे तो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं, तो बायलेटरल सिमेट्री देखने को मिलेगा। उसके अलावा ये सूडोसिलोमेट होते हैं।
ठीक है, ये सूडोसिलोमेट होते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये तो इसकी बेसिक कैरेक्टर्स हैं, ये आपको पता ही होने चाहिए। उसके अलावा बॉडी क्योंकि सूडोसिलोमेट है तो सूडोसिल के अंदर क्या होता है, फ्लूइड फिल्ड होता है, और उस फ्लूइड के अंदर क्या होता है, अमीबोसाइट सेल्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये आपको ये बात भी ध्यान में रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं नर्वस सिस्टम, ठीक है। नर्वस सिस्टम के अंदर क्या होता है, एक नर्व रिंग प्रेजेंट होता है। नर्व रिंग के बाद क्या होता है, एक वेंट्रल कोड वहां से निकलता है, और वो उस वेंट्रल कोड से क्या होंगे, बहुत सारे गैंग्लियन निकलेंगे जो कि हर एक जोनाइट में प्रेजेंट होगा। तो सपोज करो ये सेंट्रल नर्व रिंग है, ये जो रेड लिए दिख रहा है ये क्या है, नर्व रिंग है। नर्व रिंग से एक आपको क्या है, वेंट्रल नर्व कोड निकलता हुआ दिख रहा है, और इस नर्व कोड से क्या होगा, इस तरीके से बहुत सारे यहाँ पे गैंग्लियन निकलेंगे, और ये हर गैंग्लिया क्या है, हर एक जोनाइट के अंदर प्रेजेंट है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक सेंट्रल नर्व रिंग प्रेजेंट होगा जो ब्रेन की तरफ वर्क करेगा, वहाँ से एक वेंट्रल कॉर्ड निकलता है और उससे बहुत सारी गैंग्लियाँ ड्रॉ होंगी जो कि सिंपली क्या है, हर एक जोनाइट या हर एक सेगमेंट के अंदर प्रेजेंट होगा। उसके बाद यहाँ पे डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होता है। कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब मैं कई बार आपको बता चुका हूँ। डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट होने का मतलब क्या है, बॉडी के अंदर दो ओपनिंग्स होगी। एंटीरियर साइड पे आपको क्या, क्या देखने को मिलेगा, माउथ देखने को मिलेगा, और पोस्टीरियर रीजन में आपको क्या देखने को मिलेगा, एनस देखने को मिलता है, एनल पोर होगा। तो अगर इस तरीके का स्ट्रक्चर है तो उसको बोलते हैं कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम। और डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या है, डाइजेस्टिव सिस्टम में हेल्प करने के लिए सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। सलाइवरी ग्लैंड का काम क्या होगा, डाइजेशन को हेल्प करना या डाइजेशन में चीज़ों को हेल्प करता है, ठीक है। यहाँ पे एक्सक्रीटिव सिस्टम की बात करें तो एक्सक्रीटिव सिस्टम के अंदर प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है जो कि एट और नाइन्थ जोनाइट के अंदर प्रेजेंट होगा, ये याद रखना है। उसके अलावा जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं ये सारे के सारे कैसे होते हैं, डायोशियस होते हैं। डायोशियस का मतलब कि मेल और फीमेल दोनों अलग अलग होते हैं, यानी डायोशियस को हम यूनिसेक्सुअल भी बोल सकते हैं। ये कैसे हैं, यूनिसेक्सुअल होते हैं, यानी कि मेल अलग प्रेजेंट होगा, male male and female are present in different body. Male और फीमेल क्या है, अलग अलग बॉडी के अंदर प्रेजेंट होगा। जितने भी गोनड्स होते हैं, ठीक है, वो ट्यूबुलर सेक्स की फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, यानी जो गोनड है वो ट्यूबुलर सेक्स की फॉर्म में होगा। मेल्स के अंदर पिनाइल स्पाइक्यूल्स होता है। पिनाइल स्पाइक्यूल्स के बारे में मैंने कल निमेटोडा के अंदर आपको डिस्कस करवाया था कि मेल्स के अंदर पिनाइल स्पाइक्यूल्स होते हैं, जहां से क्या होगा कि स्पर्म रिलीज होता है, तो यहाँ पर भी क्या होगा, पिनाइल स्पाइक्यूल्स प्रेजेंट होगा। फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, इंटरनल होगा, इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। बट यहाँ पर जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट के अंदर क्या होगा, बहुत सारे लार्वल स्टेजेस आपको देखने को मिलते हैं, यानी यहाँ पे मेटामॉर्फोसिस होता है, यानी एक फॉर्म दूसरे फॉर्म में चेंज होता है। जब एक फॉर्म दूसरे फॉर्म में चेंज होगा तो उसको क्या बोलते हैं, मेटामॉर्फोसिस। तो क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लार्वल स्टेजेस देखने को मिलते हैं तो उन्हीं लार्वल स्टेजेस के बीच में क्या होता है, मेटामॉर्फोसिस होना स्टार्ट होता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ इसके एग्जाम्पल्स है, दो एग्जाम्पल्स है जो आपको याद रखने हैं। एक होगा echinodera और दूसरा क्या होगा, पिक्नोफाइस, ठीक है। तो ये दो इसके एग्जाम्पल हो गया।
अब हम बात कर लेते हैं इसके लास्ट टॉपिक के बारे में, Classification. तो Classification की बात करें तो यहाँ पर जितने भी ये जो काइनोरेंकन्स हैं उनको हम दो क्लास में डिवाइड कर सकते हैं। एक होगा साइक्लो साइक्लोरेगिडा और दूसरा क्या होगा होमेलोरेगिडा, ठीक है। इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। साइक्लोरेगिडा के अंदर एग्जाम्पल हो क्या हो जाएगा इकाइनोडेरिस, और होमेलोरेगिडा के अंदर हम बात कर सकते हैं पिक्नोफाइस, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल्स हैं। तो इसमें से जो काइनोरेंकन्स है, काइनोरेंकन्स में इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनते, इतना ही क्वेश्चन हमें बनते हैं जो ऑलरेडी हम सारी चीज़ें डील कर चुके हैं, ठीक है। होप यहाँ तक चीज़ें में आपको कोई भी डाउट नहीं है। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है, कोई टर्म जो समझ में आपको नहीं आया तो आप डायरेक्टली कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद।